हेलो फ्रेंड्स, नमस्कार एंड welcome to समाधान। साथियों, उम्मीद है कि आप सब अच्छे होंगे और स्टडी भी आपकी अच्छे से चल रही होगी। साथियों, बिहार एसएससी इंटर लेवल अभी करेक्शन चल रहा है, उसमें चूँकि करेक्शन का जो समय दिया गया था एक मंथ दिया गया था, बाद में फिर से एक मंथ के लिए एक्सटेंड कर दिया गया था। तो आप सब करेक्ट कर लिए होंगे अपने फॉर्म में जो भी त्रुटि होगा और डॉक्यूमेंट्स भी अपलोड कर लिए होंगे। जो नहीं किए होंगे वो कर लीजिए, लास्ट डेट के चक्कर में ना रहें, क्योंकि अब आपका डेट वहाँ पे एक्सटेंड नहीं होगा, तो उस कंडीशन में आप एडिट करने से वंचित रह जाएंगे। तो ज़रूर अपना काम निपटा लें। लास्ट डेट 18 मार्च को रखा गया है। अब यहाँ पे BSSC इंटर लेवल में जो पदों की संख्या है उसमें इंक्रीजमेंट हुआ है और ये अभी आप देखेंगे तो ऑफिशियल वेबसाइट में नहीं मिलेगा, लेकिन मैं आपको नोटिस ये दिखाता हूँ जहाँ से ये पद बढ़ गई है और जल्द ही उसका ऑफिशियल वेबसाइट पर भी आपको नोटिस मिल जाएगा। और ये भर्ती पंचायती राज विभाग की है जो नए पद शामिल किए गए हैं और इसमें किन अभ्यर्थियों को फ़ायदा होगा इससे सारे डिटेल्स हम लोग जानेंगे यहाँ पे। तो आइए नोटिस को देखते हैं। अब जैसे साथियों, जिस किसी भी फॉर्म में अगर पदों की संख्या अधिक रहती है तो आपका सिलेक्शन के चांसेस भी बढ़ जाते हैं, क्योंकि उससे क्या होता है कि अब तो आपका फॉर्म ऑलरेडी भरा चुका है और अब जो सीटें ऐड होंगी वो एक तरीके से जो भी छात्र हैं उनके लिए बेनिफिशियल होगा, क्योंकि आ, कोई छात्र है अगर किसी नंबर से छट रहा है, अगर वो सीटों की संख्या अधिक होती है तो कट ऑफ पे वहाँ पे डिक्रीज होता है और उसके बाद आपका सिलेक्शन वहाँ पे होता है। तो यहाँ पे जो नए पद ऐड किए गए हैं उससे आपको काफ़ी बेनिफिट होने वाला है यहाँ पे। तो यहाँ पे देख सकते हैं कि जो पंचायती राज विभाग है, बाईस फरवरी को ही ये लेटर जारी किया गया था। और यहाँ पे क्या किया गया है तो राज्य में जिला परिषदों में पच्चीस सौ चौवन अतिरिक्त पदों को प्रत्यार्पित करते हुए, यानी पच्चीस सौ चौवन पदों को हटा दिया गया है और आवश्यकता आधारित तीन सौ उनचास नए पद का सृजन के संबंध में, यानी तीन सौ उनचास नए पद सृजित किए गए हैं। तो यहाँ पे देखेंगे सब यहाँ पे बताया गया है कब क्या इसकी संगठन हुई थी नियमावली के उन्नीस सौ चौंसठ में, पंचायती राज एवं जिला परिषद नियमावली का गठन। उसके बाद से यहाँ पे देखेंगे तो उसी के तहत बताया गया है कि जिला परिषद में पूर्व से सृजित पद जो हैं वो बत्तीस सौ सड़सठ है। इनमें से बहुत सारे पद जो हैं वो या तो स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत चले गए हैं या शिक्षा विभाग के अधीन कर लिए गए हैं, सृजित कर लिए गए हैं, तो उनकी तो अब यहाँ पे आवश्यकता है नहीं। तो ऐसे पच्चीस सौ चौवन पद हैं जिसकी कोई आवश्यकता नहीं है, या तो ये स्वास्थ्य विभाग के अंतर्गत चला गया है या शिक्षा विभाग के अधीन। तो यहाँ से जो पद बचे हैं उसके बाद नए पद जो सृजित किए गए हैं तो उसी का यहाँ पे देखेंगे। तो देखिए यहाँ पे बताया गया है मुख्य योजना पदाधिकारी, ये तो bpsc से आएगा, और यहाँ पे निम्न वर्गीय लिपिक, तो देखिए ये आपका यहाँ पे ऐड होगा और ये नियमित है। और यहाँ पे देखें तो लेवल टू का है और राजपत्रित है एक सौ उनहत्तर वैकेंसी, जिसमें पूर्व से संतावन सृजित था और एक सौ बारह नए सृजित किए गए हैं, यानी एक सौ उनहत्तर पद इसमें नए ऐड होंगे। यानी पहले से आपका बारह हज़ार एक सौ निन्यानवे जो वैकेंसी था, अब इसमें आपका एक सौ उनहत्तर और ऐड हो जाएगा यहाँ पे। तो यहाँ पे पदों की संख्या लगभग एक सत्तर मान के चल सकते हैं, यहाँ पे बढ़ चुकी है।
तो बारह हज़ार तीन सौ उनहत्तर के आसपास ये अड़सठ के आसपास ये वैकेंसी हो जाएगी। तो इससे क्या फ़ायदा होगा कि कट में थोड़ा सा अंतर पड़ता है, लेकिन इसका ज़्यादा बेनिफिट उनको मिलेगा जो यहाँ पे अपना टाइपिंग सर्टिफिकेट लगाए होंगे, क्योंकि यहाँ पे टाइपिंग लिया जाएगा टेस्ट, निम्न वर्गीय लिपिक है और इसमें टाइपिंग टेस्ट होता है। और यहाँ पे देख सकते हैं इसी न्यूज़ को पेपर में भी दिया गया था। तो निम्न वर्गीय लिपिक का नया 112 और पहले से जो यहाँ पे सृजित पद था उसको ऐड कर दिया गया, तो एक सौ उनहत्तर पद इसमें नए ऐड होंगे। और इसको देख सकते हैं यहाँ पे दिया गया है कि बहुत जल्द यहाँ पे स्वीकृत पदों को यहाँ पे जो रिलेटेड आयोग है उनके पास भेज दिया जाएगा। तो bpsc यहाँ पे इन पदों पर बहाली की रिक्ति जल्द ही bpsc तकनीकी सेवा आयोग और राज्य कर्मचारी चयन आयोग को भेजी जाएगी। तो जो BSSC इंटर वैकेंसी आई है उसी में ये वैकेंसी ऐड होगी एक सौ उनहत्तर पद। अभी जब तक पीटी नहीं हो जाता है और भी पदें इसमें ऐड होंगी। और चूँकि ये 2014 में वैकेंसी आया था उसके बाद ये दोबारा आया है, तो काफ़ी सीटें जो खाली है, लगभग मान के चलिए कि 2024 आ गया तो चार साल इधर और छः साल उधर, लगभग दस साल हो गए आपको नए पद यहाँ पे जो आए हैं। तो इसमें बहुत सारे सीटें अभी ऐड होने वाली है आगे चल करके, तो उसका भी हम लोग अपडेट देंगे जैसे जैसे पद इसमें ऐड होंगी। और अब एग्ज़ाम की बात रही तो एग्ज़ाम आपका इलेक्शन बाद ही संभावित है और इलेक्शन बाद ये एग्ज़ाम आपका जून में संभावित है, क्योंकि मई तक तो इलेक्शन ही चलेंगे। तो जून को टारगेट लेके आप लोग तैयारी अच्छे से कीजिए। और सिलेबस आप सब जानते हैं कि इसमें पचास रीजनिंग होता है, पच्चीस मैथ होता है, पच्चीस साइंस होता है और पचास जी के जी एस होता है। तो आप लोग अच्छे से इसमें तैयारी करें। पंचायती राज पे विशेष फोकस कीजिएगा, यहीं से क्वेश्चन जी के जी एस में ज़्यादा आते हैं, तो इसको अच्छे से कर लीजिएगा। और बाकी अपडेट्स के लिए चैनल से जुड़े रहें, फिर कोई नए अपडेट साथ में मिलते हैं। तब तक आप लोग स्वस्थ रहें, मस्त रहें और पढ़ाई करते रहें। धन्यवाद।